Hello everyone, welcome to the channel. So आज से इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं NTA UGC NET paper-1 में research aptitude. सो ये यूनिट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड स्कोरिंग यूनिट है। सो research aptitude का ये हमारा पहला लेक्चर है एंड इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे रिसर्च का basic introduction and functions. So introduction से एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है एंड एक क्वेश्चन फंक्शन से पूछा जाता है। सो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, सबसे पहले रिसर्च की डेफिनेशन से शुरू करते हैं। सो, इसके नाम से ही कॉन्सेप्ट आप लोगों का क्लियर होना चाहिए। रिसर्च, सर्च का मतलब होता है ढूंढना, रिसर्च का मतलब होता है किसी चीज़ को बार बार ढूंढना। किसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को ढूँढने के लिए अगर हम लोग बहुत से फैक्ट्स को, बहुत से फाइंडिंग्स को साथ में लेकर के चलते हैं, उस चीज़ को रिसर्च बोला जाता है। ठीक है। सो रिसर्च क्या होता है? It is a method of searching for fact in any branch of knowledge. So किसी भी फील्ड में, किसी भी ब्रांच में हम लोग अगर किसी फैक्ट को फाइंड आउट करना चाहते हैं, किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो हमें सर्चिंग करनी होती है, जिस चीज़ को रिसर्च बोला जाता है। अगला है it represents an attitude of inquiry. So research करने के लिए जो पर्सन है, जो रिसर्च करेगा, उसमें एक एटीट्यूड होना चाहिए इंक्वायरी का, कि उनमें एक जज्बा होना चाहिए कि वो इसका सॉल्यूशन ढूंढना चाहते हैं एंड वो मेहनत करके उसको ढूंढ ही लेंगे। नेक्स्ट है an attempt to elicit facts and figures. So facts and figure के बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, इस चीज़ को सक्सेसफुल कर सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछी जाती है कि it is a systematic and scholarly application of the scientific method. So ये एक सिस्टमैटिक मेथड होता है। अब कोई भी काम हम करते हैं तो एक सिस्टमैटिक तरीके से अगर काम करेंगे तो हम उसमें सक्सेसफुल होंगे। तो रिसर्च को भी अगर हम सिस्टम के साथ करते हैं तो क्या होता है, रिसर्च हमारी हमेशा सक्सेसफुल होती है। सिस्टमैटिक के साथ साथ एग्जाम में एक और टर्म यूज की जाती है जिसको बोला जाता है स्ट्रक्चर्ड। तो रिसर्च एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट होता है, हमेशा एक स्ट्रक्चर्ड मैनर में रिसर्च की जाती है। ठीक है। Research is a state of mind, यानी कि it requires involvement of entire mind. So research, अब कोई चीज़ अगर हम प्रॉब्लम में फंस गए हैं, उसका सॉल्यूशन हम लोग ढूंढना चाहते हैं, तो हमें अपना पूरा माइंड एक्टिवेट रखना पड़ता है कि कहाँ से हम इसका सॉल्यूशन ढूंढेंगे एंड क्या-क्या स्टेप्स हैं जो कि हम फॉलो कर सकते हैं। सो, इसीलिए रिसर्च को एक माइंड का स्टेट बोला जाता है। नेक्स्ट है acquirement of knowledge is continuous process in human life. So research कई बार क्या होता है, हम लोग गूगल पे कोई ऐसी चीज़ सर्च करते हैं जिसको हमने अभी कहीं पे भी यूज़ नहीं करना है, सिर्फ हम लोगों को क्यूरियोसिटी होती है उस चीज़ को जानने के लिए, हम लोग सिर्फ अपना नॉलेज कलेक्ट करना चाहते हैं, तो उस चीज़ को भी रिसर्च बोला जाता है।
सो स्टूडेंट्स, मैं जितने भी टाइप्स अभी बता रही हूँ ये बेसिकली जो टाइप्स ऑफ रिसर्च हैं, 25 टाइप्स होते हैं रिसर्च की, जहाँ से श्योर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है। सो वहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, वहाँ पे मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि कौन सी तरह की रिसर्च को क्या बोला जाता है। वो मैं रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ बताऊंगी, ऐसे ट्रिक्स बताऊंगी कि आप कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। नेक्स्ट है research is never ending and ever enlarging systematic process. So research जो है कभी ख़त्म नहीं होती। आप लोगों को पता है हम लोग अपने जीवन में कुछ ना कुछ रोज़ नया सीखते हैं, कुछ ना कुछ रोज़ नया ढूंढने की कोशिश करते हैं, इसीलिए रिसर्च को नेवर एंडिंग और एक सिस्टमैटिक प्रोसेस बोला जाता है। नेक्स्ट है research is a search for knowledge. अपना नॉलेज, अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए हम रिसर्च करते हैं using objective and systematic methods to find solution of a problem. Next है it is an attempt to pursue truth through the methods of study, observation, comparison and experiment. So बहुत से एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू, बहुत से एक्सपेरिमेंट्स के साथ साथ ऑब्जर्वेशन के थ्रू, स्टडी के थ्रू हम क्या करते हैं, सच को ढूंढने की कोशिश करते हैं अपनी रिसर्च के थ्रू, ठीक है। Research is an organised and systematic way of finding answer to the question. तो आप लोग बोलोगे कि मैम यही स्टेटमेंट्स आप बार बार रिपीट कर रहे हो, वो मैंने इसलिए ऐड की है क्योंकि एग्जाम में क्या होता है, एग्जाम में मान लीजिए ये तीन स्टेटमेंट्स आपको दी हैं, ठीक है, ये तीन स्टेटमेंट्स दी हैं एंड ऑप्शंस में आपको बताना है कौन सी करेक्ट है कौन सी इनकरेक्ट है। तो इसीलिए ये मैंने डिफरेंट वेज में स्टेटमेंट्स को ऐड किया है। एंड ये जितनी भी स्टेटमेंट्स हैं रिसर्च की ये सभी रिपीटेड हैं, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही मैंने उठाई हैं। सो मैंने आपको बताया था एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट होता है, साथ ही रिसर्च एक सिस्टमैटिक प्रोसीजर भी होता है। रिसर्च एक ऑर्गेनाइज्ड प्रोसेस है क्योंकि इसमें हर एक चीज़ को ऑर्गेनाइज करके काम किया जाता है कि कैसे हम रिसर्च शुरू करेंगे, कहाँ पे हम इसका फाइंडिंग्स ढूंढेंगे, कौन-कौन इसमें हमारी हेल्प कर सकता है, ठीक है। ये सब चीज़ें एक ऑर्गेनाइज्ड वे में हो तभी रिसर्च एक सक्सेसफुल हो सकती है। सो रिसर्च के फीचर्स पे आते हैं। So research should be systematic in nature, again वही चीज़ें हैं, ठीक है। इसमें स्पेसिफिक स्पेसिफाइड सब्जेक्ट्स होते हैं, स्पेसिफाइड स्टेप्स होते हैं जिनको हमें फॉलो करना होता है। अगर हम इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो ही हम लोग इजीली क्या कर सकते हैं, रिसर्च अपनी सक्सेसफुल कर सकते हैं। लॉजिकल होनी चाहिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है। रिसर्च लॉजिकल होनी चाहिए। अगर हमारी प्रॉब्लम में कोई लॉजिक होगा जिसका सॉल्यूशन दुनिया में बहुत लोग ढूंढ रहे हैं, ये प्रॉब्लम जिसका बहुत से लोग फेस कर रहे हैं एंड उसका सॉल्यूशन चाहते हैं, अगर ऐसी प्रॉब्लम का हम सॉल्यूशन ढूंढने के लिए रिसर्च करेंगे तो वो बहुत सक्सेसफुल जाती है। एंड लॉजिकल का मतलब यहाँ पे ये है कि हम जो अनुमान लगाएंगे, जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेंगे वो लॉजिकल वेज होने चाहिए। ऐसे नहीं है कि हवा में तीर मारे, तो कभी भी रिसर्च सक्सेसफुल रिसर्च नहीं कहलाएगी।
नेक्स्ट है it should be empirical, यानी कि it should be based on observation and experimentation. So कहीं पे भी अगर एम्पेरिकल टर्म आपको नजर आता है, ठीक है, एम्पेरिकल जो है एक रिसर्च का टाइप भी होता है, जहाँ पे भी एम्पेरिकल आता है वो ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंट या फिर एक्सपीरियंस से रिलेटेड चीज़ें होती हैं, ठीक है। It should be replicable in nature. Replicable का मतलब होता है कि अगर इसका एक बार रिजल्ट आ गया तो उसमें अगर हम चेंजेस करना चाहें फ्यूचर में तो वो भी हम कर सकते हैं, उसको हम रेप्लिकेट कर सकते हैं, ठीक है। अनबायस्ड होनी चाहिए। अनबायस्ड का मतलब होता है कि विदाउट एनी जजमेंट होनी चाहिए। सब लोगों को सेम लेकर चलना है रिसर्च में। ऐसा नहीं है कि हम बोलेंगे कि मेरी रिसर्च में सिर्फ बॉयज़ काम करेंगे, मेरी रिसर्च में मैं गर्ल्स को ऐड नहीं करूँगी। तो अनबायसनेस नहीं होनी चाहिए, सबको इक्वल प्रायोरिटी देनी चाहिए, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए। कई बार ये रिसर्च हो सकती है कि हमें सिर्फ गर्ल्स के पॉइंट ऑफ व्यू देखने हैं, सिर्फ बॉयज़ के पॉइंट ऑफ व्यू देखने हैं, तो वहाँ पे अनबायसनेस चल सकती है, ठीक है, वहाँ पे हम इनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, अदरवाइज सभी को हमें इक्वल लेवल पर लेकर चलना है, ठीक है। नेक्स्ट है it should employ qualitative और statistical method by transforming the data into numerical measures and should be treated statistically. So यहाँ पे I know आप लोगों को क्वांटिटेटिव समझ नहीं आएगा, स्टेटिस्टिकल समझ नहीं आएगा, ये दोनों भी टाइप्स है रिसर्च की जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। सो इस पॉइंट को अभी आप लोग नोट कर लीजिए एंड, uh, आप लोग अगर चाहते हो तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इन चीज़ों को रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ बताने ही वाली हूँ, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, uh, इसके साथ ही आप लोग हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। सो, आप अगर हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करते हो तो ये पीपीटीज मैं एज इट इज़ अपने ग्रुप में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, सो that आप लोगों को ये चीज़ें लिखने की ज़रूरत ना पड़े। इससे क्या होगा, आप लोग डायरेक्टली पीपीटीज को देख सकते हो एंड हमारे वीडियो लेक्चर्स के थ्रू कॉन्सेप्ट्स को समझ सकते हो। सो, आप लोग जल्दी से हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। So thank you so much, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई है। Thank you.